जय हिंद साथियों, क्या हालचाल। मैं विपुल राम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल Notebook Academy पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, रेलवे आरआरबी ने एएलपी की वैकेंसीज निकाली हैं। पद थोड़े से कम हैं, थोड़े क्या कहें, थोड़े ज़्यादा कम हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपनी तैयारी में कोई भी कमी आने दें, है ना। तो आपकी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आप सभी जानते हैं विज्ञान साइंस साइंस का एक बहुत ही बड़ा योगदान यहाँ पर रहने वाला है। तो क्यों ना हम अभी से अपनी मजबूत साइंस को मजबूत करना स्टार्ट करें दोस्तों। तो मैं कुछ पॉइंट्स लेकर के आया हूँ जिनके ऊपर मैं डिस्कशन करूंगा और कुछ क्वेश्चंस आपको बताऊंगा जो 2018 में आरआरबी ने पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को। देखिए, टॉपिक की बात करें अगर दोस्तों तो आज का टॉपिक हो जाता है यूनिट यानी कि इकाई, है ना। और अगर हम बात करें दोस्तों इकाई की, तो यहां से आप ध्यान रखेंगे कि यूनिट से काफी क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिनके ऊपर डिस्कशन हम यहां पर करेंगे। देखें जरा दोस्तों, अगर मैं बात करूं यहां से, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं, देखिए यूनिट की अगर मैं बात करता हूं तो यूनिट क्या हो जाता है दोस्तों, तो याद रखेंगे अब यूनिट क्या होता है, किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हम जिस टेक्नोलॉजी या तकनीक का यूज करते हैं उसको यूनिट कहा जाता है। जैसे अगर हम बात करें, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हमारे पास हो जाती हैं। कौन कौन सी हो जाती हैं दोस्तों? सबसे पहले लंबाई यानी कि लेंथ हो जाती है जिसको मेजर करते हैं मीटर में। द्रव्यमान यानी मास की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो ये हो जाता है केजी में। समय की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो सेकंड में इसको काउंट करते हैं। विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में, ताप यानी टेम्परेचर को केल्विन में दोस्तों, पदार्थ की मात्रा है ना यानी कि अमाउंट ऑफ सबस्टेंस को मोल में हम मेजर करते हैं। उसके बाद ज्योति तीव्रता यानी कि लुमिनस इंटेंसिटी को हम किसमें मेजर करते हैं, कैंडिला में मेजर करते हैं। तो इस तरह से ये हमारी सात फंडामेंटल क्वांटिटी हो जाती है जिनके बेस पर हम और अन्य राशि का हम यहाँ पर बनाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो सबसे पहली क्वांटिटी अगर मैं बात करूं एरिया, तो एरिया इक्वल टू क्या होता है, एल इंटू बी, है ना। अब लेंथ की अगर मैं बात करूं तो लेंथ का यूनिट भी कितना होता है, मीटर होता है, और इसका भी यूनिट कितना हो जाता है, मीटर हो जाता है, यानी यूनिट बन जाती है मीटर स्क्वायर। तो दोस्तों याद रखना फंडामेंटल क्वांटिटीज केवल सेवन होती हैं। अगर मैं बात करूं इससे रिलेटेड कुछ प्रश्न जो पूछे गए, देखें क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने स्क्रीन पर है। अगर मैं बात करूं पहला प्रश्न क्या पूछा गया, उद्योग में शक्ति की इकाई क्या है। ये प्रश्न पूछा गया है RRB ALP में, टेक्निकल वाले में, नौ आठ अट्ठाईस में, अट्ठारह में और शिफ्ट थर्ड में। तो उद्योगों की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो जितने भी कारखाने होते हैं वो बड़े स्तर पर मशीनें लगी होती हैं जिनमें विद्युत की खपत भी बहुत ज्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से केवल वाट या किलोवाट में काम चलने वाला नहीं है। वहां पर हमको क्या लेना होता है, अश्व शक्ति लेना होता है, है ना। क्योंकि हम जानते हैं वन एचपी यानी हॉर्स पावर जो होता है वो सेवन फोर्टी सिक्स what के इक्वल होता है।
क्लियर है? तो उद्योगों में किसका यूज किया जाता है? अश्व शक्ति का। देखें क्वेश्चन नंबर टू, अगर यहाँ पर देखें तो सेकंड क्वेश्चन में अब आप बोलेंगे कि सर ये तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं आज से पांच साल पुरानी, तो हो सकता है प्रश्न आपको हल्के लगे, है ना, लेकिन हमको शुरुआत अट्ठारह से ही करनी पड़ेगी। जैसे प्रश्न आपके सामने है क्या कि प्रतिरोधों, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या होगी, है ना। एसआई का मतलब होता है इंटरनेशनल सिस्टम, बड़े स्तर की जो इकाई होती है। तो प्रतिरोध की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो आर इक्वल टू क्या हो जाता है, वी अपॉन आई हो जाता है। और वी की अगर बात करूं तो वी का यूनिट क्या हो जाता है, वोल्ट हो जाता है। और आई यानी कि धारा को हम अभी अभी मैंने आपको बताया था एम्पियर में हम इसको मेजर करते हैं, तो वोल्ट पर एम्पियर क्या हो जाता है, ओम के इक्वल हो जाता है दोस्तों। क्लियर, जिसका नोटिफिकेशन ये होता है। ये आरआरबी, एनटीपीसी और एएलपी में पूछा गया है इक्कीस, अट्ठारह और दो हज़ार अट्ठारह में। तो याद रखेंगे दोस्तों, यहां से आंसर क्या बन जाएगा इसका, ओम इसका आंसर बन जाएगा। क्लियर है इतनी बात? चलिए आगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर मैं बात करूं दोस्तों, देखें जरा, आवेश का एसआई मात्रक होता है। ये भी प्रश्न आया हुआ प्रश्न है, RRB ALP में पूछा गया, दोनों बार पूछा गया अट्ठारह में, और एनटीपीसी में दो हज़ार सोलह में प्रश्न पूछा गया है। तो आवेश की अगर मैं बात करूं दोस्तों, आवेश कितना हो जाता है, Q equal to I T हो जाता है, यानी कि यूनिट की अगर मैं बात करूं आई का एम्पियर और टाइम का कितना हो जाता है सेकंड, और एम्पियर इंटू सेकंड तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या बन जाएगा, इसका डायरेक्ट आंसर बनेगा कुलाम, और कुलाम ही किसके इक्वल होता है, एम्पियर इंटू सेकंड के इक्वल होता है। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम, देखें जरा यहां से आगे अगर मैं बात करूं, देखें जरा, ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर, और रेडियो धर्मिता का एसआई मात्रक का क्या होता है ये आपको बताना है। आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया, तेरह तीन दो हजार इक्कीस में प्रश्न पूछा गया है। देखिए रेडियो एक्टिविटी की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो रेडियो एक्टिविटी कहां पर होता है, जब भी किसी पदार्थ में से अल्फा, बीटा और गामा किरणों का उत्सर्जन प्रारंभ हो जाता है तो वहां पर रेडियो एक्टिविटी का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, है ना। और इसको सबसे पहले बताया था किसने, बेकरेल ने बताया था। तो यानी इसकी अगर मैं बात करूं तो इसका यूनिट क्या हो जाता है दोस्तों, बेकुरल इसका यूनिट हो जाता है। क्लियर है? तो इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, जिनको हम टॉपिक वाइज बड़े ही आसान तरीके से बैच के अंदर पढ़ेंगे। क्लियर है? अब ये प्रश्न देखें सामने, भार की एसआई इकाई क्या होगी। तो भार का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, भार का मतलब हो जाता है वेट। क्लियर है? वेट की अगर मैं बात करूं, है ना, तो W बराबर क्या होता है, W बराबर हो जाता है mg, यानी जब भी हमें द्रव्यमान को किसमें बदलना होता है, भार में बदलना होता है, तो G से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे मैंने कहा क्या कि एक बच्चे का द्रव्यमान कितना है दोस्तों, बच्चे का द्रव्यमान कितना है, आ, इसको कर लेते हैं पच्चीस किलो कर लेते हैं, है ना। लेकिन अगर भार की बात करूंगा तो यहाँ पर पच्चीस जी इसका आंसर बन जाएगा, ये हो जाएगा इसका भार। तो याद रखेंगे भार को काउंट करेंगे किसमें, न्यूटन में काउंट करेंगे। क्लियर है?
अगले प्रश्न की ओर में अगर मैं बात करूं दोस्तों, देखें जरा क्वेश्चन नंबर सिक्स और संवेग का ऐसा ही मात्रक बताइए। इस तरीके के प्रश्न को पढ़ने के लिए आपको ये देखना होता है जो राशि दी गई है क्या वो फंडामेंटल है। अगर वो फंडामेंटल नहीं है तो आपको सबसे पहले उसका फॉर्मूला ओपन करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं बात करूं संवेग की बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पर सबसे पहले भाई मोमेंटम इक्वल टू, अगर मैं बोलूं मोमेंटम इक्वल टू क्या हो जाता है, मास इंटू वेलोसिटी। तो मास का हो जाता है केजी और वेलोसिटी का मीटर पर सेकंड, है ना, मीटर पर सेकंड। तो इसके अकॉर्डिंग किसका यूनिट हो जाता है, बी इसका आंसर बन जाता है दोस्तों। क्लियर है इतनी बात? तो दोस्तों इसी तरीके से हम साइंस को बड़े ही टेक्निकल तरीके से और बड़े ही रोमांचक किस्सों के साथ में हम अपनी साइंस को कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आना ना भूलिए हमारे एएलपी वाली क्लास में, जहां पर हम साइंस की बहुत बेहतर से बेहतर तकनीक से आपको चीजों को समझाएंगे और याद करा करके भेजेंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो को अगर पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद।